सबसे पहले देखते हैं Geth. Geth ईथरियम के क्लाइंट के तौर पे बिहेव करता है। ईथरियम ब्लॉकचेन है जो कि डिस्ट्रीब्यूटेड है। डिफरेंट नोड्स ने अपने पास ईथरियम का क्लाइंट इंस्टॉल किया हुआ है, उनके पास ब्लॉकचेन चल रहा है, चाहे वो मेन नेट हो या टेस्ट नेट हो। टेस्ट नेट भी कम्युनिटी में डिफरेंट नोड्स पे डिप्लॉयड है। अगर आप अपने पास ब्लॉकचेन सेटअप करना चाह रहे हैं और ईथरियम से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो कैसे करेंगे? आप Geth के थ्रू कनेक्ट करेंगे। आप Geth डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं और उसे मेन नेट या टेस्ट नेट से कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप प्राइवेट ब्लॉकचेन भी बना सकते हैं। तो उसके लिए आप Geth को यूज़ करेंगे। Geth एक कमांड लाइन टूल है और विंडोज़ और लिनक्स पे भी अवेलेबल है, मैक के लिए भी अवेलेबल है। आप उसको सेटअप कर सकते हैं और उसको कनेक्ट कर सकते हैं। Geth को आप Geth की वेबसाइट है उससे जाके आप डाउनलोड करें। ई एक्स जी फाइल आपको मिल जाएगी अगर आप विंडोज़ पे कर रहे हैं। डबल क्लिक करें, वो इंस्टॉल करेगा, सेटअप हो जाएगा आपका पूरा। डिफ़ॉल्ट बिहेवियर्स के साथ आप उसको, एक्शंस के साथ आप उसको इंस्टॉल कर लें और उसके बाद Geth इंस्टॉल होने के बाद आपके सिस्टम में अवेलेबल हो जाएगा। क्योंकि वो कमांड लाइन टूल है तो आप उसे कमांड लाइन के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपने ये देखना है Geth इंस्टॉल हो गया है या नहीं, तो आप लिख सकते हैं Geth space minus minus V, Geth का वर्जन पता चल जाएगा, या हेल्प लिखेंगे तो टू, अगर आपके पास इंफॉर्मेशन आ रही है Geth के टूल्स की हेल्प के लिए क्या क्या आप एट्रीब्यूट्स ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं, तो इसका मतलब Geth install हो गया है। जब Geth install हो जाता है उसके बाद आपको थोड़ा सा ख्याल करना पड़ेगा। वो क्या कि अगर आपने Geth install करने के बाद कमांड लाइन पर आके लिखा G E T H Geth enter, वो क्या करेगा, Geth को डायरेक्टली मेन नेट से कनेक्ट कर देगा। मेन नेट यानी कि ईथरियम का जो पब्लिक नेट है, प्रोडक्शन नेट है, जिसमें ट्रांजैक्शंस और कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉयड है रियल। जब वो उसे कनेक्ट करेगा तो क्योंकि वो ब्लॉकचेन से कनेक्ट हो रहा है, जब भी कोई नई नोड ब्लॉकचेन से कनेक्ट होती है तो पिछले तमाम ब्लॉक्स, जितने भी ब्लॉक्स मौजूद हैं वो सारे के सारे डाउनलोड होते हैं उस नई नोड पे। तो इस वक्त लगभग 180 जीबी का डेटा है जो कि ईथरियम का डेटा मौजूद है। अगर आपने मेन नेट से कनेक्ट कर लिया Geth को तो वो 180 जीबी का डेटा डाउनलोड करेगा आपके सिस्टम में। ये एक हैवी प्रोसेस हो जाएगा आपके सिस्टम के लिए, क्योंकि आपके आपको ज़रूरत नहीं है मेन नेटवर्क से कनेक्ट करने की। आप माइनिंग अगर करना चाह रहे हैं तो एक अलग बात है, वो आपके नॉर्मल मशीन पे हो नहीं पाएगी। तो आप Geth लिखकर एंटर ना करें डायरेक्टली। अगर आप Geth को स्टार्ट करना चाह रहे हैं, आप उसको टेस्ट नेटवर्क से कनेक्ट कर लें। उसके लिए आप लिखें Geth space minus minus test net, तो Geth जो है रॉबस्टन के टेस्ट नेटवर्क से कनेक्ट हो जाएगा अगर आप रॉबस्टन से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। अगर आप रैंकेबी से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप लिखेंगे Geth space minus minus Rinkeby, तो वो टेस्ट नेटवर्क से कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगेन टेस्ट नेटवर्क में भी तीस चालीस जी बी का डेटा मौजूद है जो कि पूरा का पूरा ब्लॉकचेन सिंक होगा, आपके सिस्टम पे डाउनलोड होगा और फिर वो इस काबिल होगा कि उस आपकी ब्लॉक्स को, आपकी ट्रांजैक्शंस को प्रोसेस कर सके। उससे पहले वो एक क्लाइंट होगा, जब तक वो डाउनलोड सारी चीज़ें नहीं कर लेगा वो सिंक नहीं होगा। और अगर आपने दो चार दिन के लिए मज़ीद अपना Geth का क्लाइंट शट डाउन कर दिया, यूज़ नहीं कर रहे, फिर दो चार दिन बाद स्टार्ट करेंगे तो उन दो चार दिन में जितनी ट्रांजैक्शंस और ब्लॉक बने होंगे फिर वो सिंक होंगे। तो जब भी आप Geth को मेन नेट या टेस्ट नेट से कनेक्ट करते हैं, वो जित तक चल रहा है, पहली बात तो वो सिंक करेगा सारा कुछ, सारे के सारे ब्लॉक्स। मेन नेट के केस में इस वक्त एक सौ अस्सी जी बी का डेटा है, आगे चल के और बढ़ जाएगा, वो पूरा डाउनलोड करेगा। टेस्ट नेट की सूरत में तीस चालीस जी बी जो भी है, क्योंकि इस वक्त हम किसी तरीके से कोई टेस्ट नेटवर्क पर कनेक्ट करके हमें कोई बेनिफिट नहीं है, हम इनिशियल डेवलपमेंट स्टेज में हैं, solidity को लर्न कर रहे हैं, प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, तो हमारे लिए मेन नेट या टेस्ट नेट से कनेक्ट करना इतना फ्रूटफुल नहीं रहेगा। आप कर सकते हैं, माइनिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं, उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो आप अपना प्राइवेट ब्लॉकचेन क्रिएट करें और प्राइवेट ब्लॉकचेन Geth के थ्रू बनाकर उससे कनेक्ट करें।